Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhash. तो चलिए देखते हैं कल मार्केट कहाँ मोमेंटम कर सकता है, कौन से स्टॉक्स आप ट्रेड कर सकते हो, इसके पीछे का लॉजिक क्या है। लास्ट थर्सडे जितने लोगों ने वीडियो देखा होगा उस दिन से मैं आपको बता रहा हूँ, एक ग्रीन कैंडल मार्केट में देखने के लिए आपको मिल सकता है। इसके पीछे का रीजन क्या है, कंटिन्यूसली मार्केट सेलिंग के लिए आ रहा है, एक बड़ा ग्रीन कैंडल आपको देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन फ्राइडे थर्सडे को दिन हुआ क्या, मार्केट ने गैप डाउन खोला। इमीडिएटली मैं आपको टेलीग्राम में बताया, अगर मार्केट बड़ा गैप अप और गैप डाउन खुलता है, wait for a price action. और अगर प्राइस एक्शन देखेंगे थर्सडे के दिन मार्केट कंटिन्यूसली धीरे धीरे करके नीचे आया, ऑलरेडी हम लोग वीडियो देख चुके हैं। लेकिन फ्राइडे के दिन क्या हुआ, जिस तरीके से हम लोग प्लान किए थे थर्सडे के दिन सेम कैंडल फ्राइडे के दिन बनाया। लेकिन कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट आपको मैं बताऊंगा, जाके आप थर्सडे का वीडियो देख सकते हो। सिमिलर तरीके से मार्केट ने रिएक्ट किया है फ्राइडे के दिन। मैंने आपको बताया था मार्केट को अगर पॉजिटिव जाना है तो मार्केट ऊपर खुला और समवेयर अराउंड ये क्लोजिंग प्राइस के आसपास मार्केट हॉल्ट करेगा। जो ये गैप क्रिएट किया था वो गैप फिल किया, उसके बाद फिर ये कंटिन्यूसली ऊपर गया। ये सिमिलर तरीके का सिनारियो आपको थर्सडे के दिन हम लोग एनालिसिस किए थे। मार्केट अगर गैप अप खुला, मार्केट नीचे आएगा, क्लोजिंग प्राइस के आसपास मार्केट हॉल्ट करके फिर ऊपर जा सकता है। उसके लिए 200 से 300 पॉइंट का रेंज हम लोग बना सकते थे, थर्सडे के दिन हम लोग डिस्कशन किए थे। लेकिन मार्केट को हम लोग बार बार देख रहे हैं, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ opening price is very important. Opening कहाँ हुआ, गैप डाउन हुआ। लेकिन कल का जो ओपनिंग था परफेक्ट प्लेस पे था। पहले हाफ में मैंने आपको बताया था अगर मार्केट ऊपर खुलता है या फ्लैट खुलता है, एक प्रॉफिट बुकिंग पहले आएगा, एक सेलिंग का सिनेरियो पहले आएगा। उसके बाद जो ये क्लोजिंग प्राइस था, इस क्लोजिंग प्राइस में ये हॉल्ट करके फिर एक मोमेंटम किया। अभी क्या कर सकते हैं इन डिटेल्स में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बताता हूं, कौन से केस में आपको एग्रेसिवली बाइंग करना है और कौन से केस में आप एग्रेसिवली शॉर्ट कर सकते हो, ये सारे सिनेरियो देखते हैं। यहाँ पे कंटिन्यूसली सेलिंग के बाद एक ग्रीन कैंडल बनाया है, ये हो सकता है इधर ये प्रॉफिट बुकिंग हुआ हो या फिर फ्रेश बाइंग हुआ हो। दोनों ही केस में जितने लोग बाइंग किए होंगे उनका स्टॉप लॉस 100% ये पॉइंट पे ही होगा। जितने लोग यहाँ पे बाई किए होंगे उनका स्टॉप लॉस ये पॉइंट पे होगा। एग्रेसिवली शॉर्ट कब करना चाहिए आने वाले टाइम में, मैं ये नहीं बता रहा हूँ कि नहीं कल इमीडिएटली, लेकिन माइंड में ये ध्यान में रखो आने वाले टाइम में ये अगर ये क्रॉस करता है 20,400 जो लो लगाया, अगर ये क्रॉस करता है you can aggressively short the region. जितने लोग बायर ट्राई करना था यहाँ पे ट्राई कर चुके हैं, एक दो दिन के बाद अगर ये क्रॉस करता है नीचे की साइड तभी आपको एग्रेसिवली शॉर्ट करना चाहिए। In this position you can not, आप एग्रेसिवली शॉर्ट नहीं कर सकते। मार्केट अगर ये पॉइंट टच करेगा तो फिर आप एग्रेसिवली स्विंग में भी शॉर्ट कर सकते हो। चलिए अभी हम लोग देखते हैं एग्रेसिवली बाइंग कब कर सकते हो। एग्रेसिवली बाइंग कब करना चाहिए मार्केट के अंदर। अगर अभी देखेंगे बैंक निफ्टी कंटिन्यूसली मोमेंटम के बाद ग्रीन कैंडल बनाया है तो नो डाउट यहाँ पे कंटिन्यूसली सेलिंग का प्रेशर था। सेलिंग के प्रेशर में अगर मार्केट ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है तो कहीं ना कहीं ये रेजिस्टेंस पॉइंट पे हिट करेगा। 15 मिनट चार्ट्स में हो सकता है, 30 मिनट चार्ट्स में हो सकता है, जहां पे ये रेजिस्टेंस बनाया होगा। जब भी बाइंग का प्रेशर फर्स्ट टाइम आता है तो ये रेजिस्टेंस को रिएक्ट करके फर्स्ट नीचे आएगा, फिर अगर ये क्रॉस कर रहा है इसका मतलब ये एक फ्रेश बाइंग का सिनेरियो है, प्राइस एक्शन आपको दिख रहा है। सेम अगर अभी ये पॉइंट पे सेलिंग आया, ऊपर गया, नीचे जाने के बाद अगर ये प्रेशर से फिर ऊपर गया, that is the sign कि नहीं ये पॉइंट पे आपको एग्रेसिवली बाई करना चाहिए। अभी आपको क्या करना चाहिए करंट मार्केट सिनेरियो में, दो पॉइंट मैं आपको बता दिया। आने वाले टाइम में ये ग्रीन कैंडल बनने के बाद रेड कैंडल बन के अगर ये फिर से ऊपर की तरफ क्रॉस करता है, इसका मतलब डब्ल्यू पैटर्न भी आपको दिखेगा, ट्रेंडिंग हॉल्ट, उसके बाद पैटर्न ऊपर की तरफ बनाया तो आप एग्रेसिवली बाई कर सकते हो। अगर ये नीचे की तरफ जब आ रहा होगा रिट्रेसमेंट के लिए, अभी अगर ये क्रॉस कर देता है तो आप एग्रेसिवली शॉर्ट कर सकते हो। ये दो प्लान हो चुका है। लेकिन कल क्या करना चाहिए, फर्स्ट थिंग, कल अगर मार्केट फ्लैट खुलता है तो डेफिनेटली एक मोमेंटम आपको ऊपर की तरफ देखने के लिए मिल सकता है अगर फ्लैट खुलता है, क्योंकि ये सेम मोमेंटम कैरी फॉरवर्ड होगा। लेकिन मार्केट जब ऊपर जाने का कोशिश कर रहा होगा तो ये बार बार रेजिस्टेंस हिट कर रहे होंगे, ये ध्यान में रखिए। ये जब रेजिस्टेंस हिट करेगा तो मार्केट फिर नीचे आ जाएगा, बायर अगर ट्राई करेंगे तो फिर मार्केट ऊपर जाएगा। इसका मतलब कल एटलीस्ट आपको एक वॉलेटाइल मार्केट देखने के लिए मिल सकता है, ऊपर नीचे एक बड़ा मोमेंटम, स्विंग टाइप मोमेंटम आपको देखने के लिए मिल सकता है। Probability are very high. The reason क्योंकि मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो आपको रेजिस्टेंस हिट करेगा, मार्केट फिर नीचे आ जाएगा और बायर स्ट्रांग हो गए फिर मार्केट को ऊपर लेके जाएंगे, तो आपको इस तरीके का मोमेंटम देखने मिल सकता है। मैं इंटरेस्टिंग कब रहूंगा, अगर मैं सेल करने के लिए इंटरेस्टिंग रहूंगा तो थोड़ा गैप डाउन खुलने के लिए 20,980 में समवेयर अराउंड ये क्लोज दिया है। मार्केट अगर 20,900 के नीचे ओपन होता है तो फिर आप शॉर्ट कर सकते हो, क्योंकि अगर मार्केट नीचे खुलता है तो फिर कंटिन्यूसली एक मोमेंटम कर सकता है, तब एक इंटरेस्टिंग रहेगा। फ्लैट या ऊपर खुले तो आपको एक वोलेटाइल मार्केट देखने के लिए मिल सकता है। 20,900 के ऊपर पहले 5-10 मिनट कैंडल के बाद मैं शॉर्ट करने के लिए प्लान कर सकता हूँ, क्योंकि वहाँ एक पोजीशन है जहाँ पे एग्रेसिवली सेलिंग हो सकती है। प्रीवियस जितने लोगों ने यहाँ पे बाई किया होगा उन लोग इसलिए बाई किए हैं क्योंकि ये टर्निंग पॉइंट उन लोग सोचे होंगे, ये एक स्विंग है। तो अगर मार्केट नीचे खुल गया तो बहुत सारा पोजीशन स्क्वायर अप भी हो सकता है और मार्केट में एक पैनिक सिनेरियो भी हो सकता है, स्कैरी फॉल भी हो सकता है अगर मार्केट 20,900 के नीचे खुलता है। तो इंपॉर्टेंट ये हो जाता है, फ्लैट खुला तो मार्केट वोलेटाइल रहेगा, ऊपर भी खुला तो भी वोलेटाइल रहेगा, अगर नीचे खुलता है तो प्रोबेबिलिटी are very high, एक फॉल आ सकता है। ये सारे पॉइंट ध्यान में लेकर जाओ। इंपॉर्टेंट ये मार्केट कहाँ खुलता है। अगर मार्केट कल 400 पॉइंट ऊपर खुल गया, करेक्ट, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, सिंपल सा चीज है, प्राइस एक्शन देख के ही ट्रेड करना है, क्वांटिटी हाफ कर लेना है। कल हम लोग सोच रहे हैं 20,900 के नीचे सेल करेंगे, ये प्लान किए हैं। Let's say market ही खुल गया 20,600 या let's say 700, 200-300 point नीचे खुल गया, तो आप कर क्या सकते हो, ऑलरेडी मार्केट जा चुका है तो आप कुछ कर नहीं सकते। We need to wait for a momentum के नहीं जहां पे हमारा प्राइस ओपन होता है। जैसे ये डेज में हम लोग जैसे सेल किए एक अच्छा प्रॉफिट मिला, क्यों? क्योंकि एक अच्छे प्लेस में ओपन हुआ, हम लोग पहले से रेडी थे, सेलिंग किए। सेम वेट करो, अपना जब सिनारियो आएगा तभी ट्रेड करना। अगर मार्केट बहुत ऊपर नीचे होता है स्मॉल क्वांटिटी के साथ ट्रेड कर सकते हो, जैसे मैंने थर्सडे को किया था, बहुत नीचे खुला, प्राइस एक्शन देखा, बहुत स्मॉल क्वांटिटी में ट्रेड किया। तो सिमिलर तरीके से मार्केट को समझने की कोशिश करो, हमेशा सेलिंग नहीं हो सकती है, हमेशा बाइंग नहीं हो सकता, बस आपको प्राइस और बायर और सेलर को देखते जाना है तो आपको इजी रहेगा। चलिए अभी हम लोग निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी में ये स्विंग लो, ये स्विंग लो और यहाँ पे जो ब्रेकआउट हुआ है ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकता है। तो इंपॉर्टेंट ये लेवल पर मार्केट कैसे ट्रेड कर रहा है। यहाँ से अगर ये फिर नीचे आने का कोशिश किया तो यहाँ पे एक सेलिंग हो सकता है। यहाँ से अगर फिर ये कंटिन्यू किया तो ये डब्ल्यू पैटर्न बना के तो आपको एग्रेसिवली बाइंग कब करना चाहिए, सेम सिनेरियो जब ये डब्ल्यू पैटर्न बनाएगा, अगर इसको नीचे आना है तो ये बाइंग का सिनेरियो आपको देगा ही नहीं और कंटिन्यूसली ऊपर थोड़ा जाने के बाद रेजिस्टेंस होने के बाद ये फिर कंटिन्यू जाएगा। तो अभी मार्केट को डिसाइड करने दो मार्केट कौन से साइड जा रहा है, तभी आप एग्रेसिवली प्लान करना। कल अगर मार्केट फ्लैट या थोड़ा ऊपर खुलता है तो ये पॉइंट पे आपको थोड़ा मार्केट वॉलेटाइल हो सकता है। मार्केट अगर नीचे खुल जाता है, ये ध्यान में रखो, अगर नीचे खुलता है जितने लोग यहाँ पे बाइंग करके गए होंगे उन लोग एक हॉल्ट हो जाएगा, उन लोगों को एक ट्रैप सिनेरियो हो जाएगा, तो यहाँ से सेलिंग आ सकता है। तो थोड़ा सा 40-50 पॉइंट निफ्टी, bank nifty अगर 60, 70, 80 या 100 पॉइंट के नीचे अगर गैप डाउन खुलता है तब थोड़ा सा मैं प्लान कर सकता हूँ एग्रेसिवली शॉर्ट करने के लिए। फ्लैट या ऊपर खुलता है तो मार्केट वोलेटाइल हो सकता है, ये ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। चलिए अभी हम लोग स्टॉक देख लेते हैं। ये एक अच्छा स्टॉक है आपको समझाने के लिए जो सिनेरियो मैं आपको बता रहा हूँ। जस्ट इमेजिन ये चार्ट निफ्टी या बैंक निफ्टी का है, सिमिलर कंटिन्यूसली सेलिंग आया, यहाँ पे ग्रीन कलर कैंडल बनाया, ग्रीन कलर कैंडल बनाने के बाद नेक्स्ट एक गैप डाउन खुला। मैंने आपको क्या बताया था, मार्केट अगर फ्लैट खुलता है या ऊपर खुलता है वोलेटाइल रहेगा। सेल करने के लिए सिनेरियो आपके पास कब रहेगा, जब ये गैप डाउन खुल जाए। अगर देखेंगे गैप डाउन खुला, एक सेलिंग का प्रेशर आया। अभी सिनेरियो क्या बन रहा है, ये नीचे गया, ऊपर गया, फिर ये नीचे जाने का कोशिश किया, ये भी एक ग्रीन कैंडल बना है, इसका मतलब यहाँ पे एग्रेसिव बाइंग भी हो सकती है। अगर 121 के ऊपर खुले तो सेम चीज़ है, मार्केट को डिसाइड करने तो ये कहाँ जा रहा है। ये नीचे गया, पहला ग्रीन कैंडल में एग्रेसिवली बाइंग नहीं कर रहा हूँ, नीचे खुला, गैप डाउन खुला तो सेलिंग के लिए रेडी हूँ। उसके बाद अगर ये फिर से ग्रीन बना रहा है, इसका मतलब एक डब्ल्यू पैटर्न बना रहा है। अगर स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखेंगे 121, इसको जाने दीजिए, फिर हम लोग सेल करेंगे। अगर ये सॉरी बाई करेंगे। अगर ये लेवल आता ही नहीं तो हम लोग ट्रेड भी नहीं करेंगे। ये लेवल पहले आने दीजिए, फिर हम लोग बाई कर सकते हैं। स्टॉप लॉस 1-2 रुपए का होगा, उससे ज़्यादा नहीं। स्टिल एग्जैक्टली कौन सा लेवल पे ट्रेड करना है कल मैं आपको टेलीग्राम चैनल में बता दूंगा और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। नेक्स्ट स्टॉक है एस्कॉर्ट्स। अगर देखेंगे 1200 के ऊपर एक क्लोजिंग दिया है, नीचे की तरफ आया और जहां से ये मोमेंटम किया था उसी लेवल के आसपास से ये हॉल्ट करके फिर ऊपर जा रहा है। अगर कल 1205 के ऊपर निकलता है तो यहाँ पे भी एक मोमेंटम हो सकता है, तो इसको भी हम लोग कल ट्रेड कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक हम लोग देखेंगे MGL। अगर MGL यहाँ पे हम देखेंगे कंटिन्यूसली सेलिंग का प्रेशर था, यहाँ पे एक बड़ा इनसाइड कैंडल बनाया, ब्रेक हुआ, मोमेंटम भी दिया, उसके बाद ये हॉल्ट किया है। हॉल्ट करने के बाद यहाँ पे अगर देखेंगे ये इंडिसीजन कैंडल है, करेक्ट, बायर सेलर दोनों कंफ्यूज है। अगर ये क्रॉस करता है 818 या 817 के नीचे, तो ये फिर से ये मोमेंटम कंटिन्यू हो सकता है। अगर ये लेवल नहीं आता तो यहाँ पे ये हॉल्ट करके ग्रीन कैंडल भी बना सकता है, क्योंकि मार्केट में कंफ्यूजन मोड में है। यहाँ से ये ऊपर भी जा सकता है, लेकिन अगर नीचे गया तो हम लोग को सेलिंग का प्रेशर मिलेगा। तो एक साइड मोमेंटम हम लोग प्लान करेंगे, मार्केट अगर नीचे जाता है तो इसको हम लोग सेल कर सकते हैं, एक अच्छा पोजीशन में है। नेक्स्ट स्टॉक है पावर ग्रिड। अगर देखेंगे कि इनसाइड कैंडल बना है, एक अच्छा इनसाइड कैंडल यहाँ पे बनाया हुआ है। अगर ये क्रॉस करता है तो हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। जो हम लोग टेक्निकल एनालिसिस बार बार देख रहे हैं, इनसाइड कैंडल ब्रेक, तो इसको हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। पहले लेकिन लेवल आने दीजिए, ये अगर हॉल्ट कर जाता है तो एक दो दिन के बाद देखेंगे। जो स्टॉक्स मैं बता रहा हूँ अगर ये ब्रेकआउट होता है तो एक मोमेंटम हो सकता है, भले ये कल ना हो लेकिन आने वाले टाइम में भी हो सकता है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मतलब फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, thank you.